दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मनोज। आप सभी का हमारे YouTube channel ExpertTutorial में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है भाषा एवं विचार। दोस्तों मनोवैज्ञानिकों ने अलग अलग तीन मत दिए हैं। एक तो वो हैं जो भाषावादी हैं, एक वो हैं जो विचारवादी हैं और एक वो हैं जिन्हें जिन्होंने भाषा और विचारों दोनों का तालमेल बताया है। भाषावादी कौन है, विचारवादी कौन है और दोस्तों दोनों के साथ कौन है। भाषावादी वो हैं जिन्हें हम व्यवहारवादी कहते हैं। अगर भाषावादियों के नाम की बात करें तो ये थॉर्नडाइक हैं, पावलोव हैं, जेबी वाटसन हैं और दोस्तों स्किनर हैं। यानी व्यवहारवादियों को हम भाषावादी कहेंगे। और दोस्तों हम आते हैं अगर विचारवादियों की तरफ तो इसमें एक नाम है, आप बता सकते हैं, जिन्होंने मानसिक विकास का सिद्धांत दिया था, यानी संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। तो दोस्तों वो नाम है बहुत इंपॉर्टेंट, सीटीईटी टीईटी हर जगह तहलका मचा रखा है, आप जानते हैं जीन पियाजे को। और दोस्तों एक नाम है लीव वाइगोत्स्की का। अब इनको हम अलग-अलग सीखते हैं। लीव वाइगोत्स्की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने आप में। चलिए दोस्तों हम भाषा और विचार के संबंध में इन तीनों मनोवैज्ञानिकों के तर्कों को समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भाषावादी हैं उनका ये कहना है कि बच्चा जब जन्म लेता है और इसके बाद जब बोलना शुरू करता है तो सबसे पहले भाषा जन्म लेती है, यानी विचारवाद में आते हैं, भाषा पहले आती है। यानी तो यहाँ पर आप अगर देखें, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, भाषावादियों का मानना है कि भाषा विचारों को जन्म देती है, यानी बच्चा जो बोलता है सबसे पहले भाषा बोलना प्रारंभ कर देता है, विचार बाद में उसके अंदर उत्पन्न होते हैं, यानी विचारों से पहले भाषा का जन्म होता है। दोस्तों चलिए अब हम चलते हैं जीन पियाजे की ओर। जीन पियाजे का कहना है कि विचार भाषा को जन्म देते हैं, यानी बच्चे के मन में विचार उठते हैं, जरूरी नहीं है वह उनको एक्सप्रेस कर पाए, अर्थात विचारों का जन्म पहले होता है, भाषा का जन्म बाद में। अर्थात अब अब यहीं पर अब यहीं पर दोस्तों देखिए, अगर भाषावादियों की ओर जाएं तो भाषावादियों का उल्टा बोला है उन्होंने विचारवादियों ने। विचारवादियों में नाम मैं आपको बता चुका हूं जीन पियाजे हैं। अब दोस्तों चलते हैं हम लोग लीव वाइगोत्स्की की ओर। यहाँ पर लीव वाइगोत्स्की जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। दोस्तों लीव वाइगोत्स्की ने भाषा और विचार के संबंध में जो अपना मत दिया है वो वाकई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो बात ही ऐसी है कि दोस्तों आप सब लोग सहमत होंगे। लीव वाइगोत्स्की ने कहा था कि जब बच्चे का जन्म होता है और दो वर्ष तक उसके विचार और भाषा दोनों अलग-अलग रहते हैं, यानी स्वतंत्र होते हैं। यानी बच्चा जो बोल रहा है वो विचारित नहीं है और जो विचार कर रहा है, जो मन में विचार उत्पन्न हो रहे हैं, उसको भाषा में नहीं बोल पाता। इसलिए जो बोल रहा है वो विचारित नहीं है और जो विचार उठ रहे हैं वो बोल नहीं पा रहा है, यानी भाषा और विचार स्वतंत्र हैं। जब बच्चा दो साल का हो जाता है, दो साल के पश्चात भाषा और विचारों में निकटता आती है, यानी कुछ हद तक जो विचार उठते हैं उनको भाषा में पिरो देता है, उनको बोल देता है, यानी जो बोल रहा है कुछ हद तक वो भी विचारित होता है। जब बच्चा सात वर्ष का हो जाता है और इसके पश्चात, तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने कहा है कि भाषा और विचारों में काफ़ी हद तक निकटता आ जाती है, यानी जो अब विचार कर रहा है तो उसको बोल रहा है और जो बोल रहा है तो वो विचारित है। दोस्तों अब लास्ट में हम आपको बताएं तीनों पॉइंट अलग-अलग निष्कर्ष पर क्या पहुंचे। भाषावादी कहते हैं कि भाषा पहले जन्म लेती है, विचार बाद में, अर्थात कह सकते हैं भाषा विचारों को जन्म देती है। विचारवादी कहते हैं विचार पहले जन्म लेते हैं, भाषा बाद में, अर्थात विचार भाषा को जन्म देती है। दोस्तों ली वाइगोत्स्की ने कहा है जन्म से दो वर्ष तक भाषा और विचार स्वतंत्र होते हैं, अलग-अलग होते हैं। दो वर्ष से सात वर्ष के बीच भाषा और विचारों में निकटता आती है और सात वर्ष के बाद भाषा और विचार अत्यंत निकट हो जाते हैं, यानी जो बच्चा बोल रहा है वो विचारित बोल रहा है और जो विचार उठ रहे हैं उसको बोल पा रहा है। दोस्तों हमारे द्वारा सुझाया हुआ आज भाषा और विचार आपको कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें हमारे वीडियो को और अपने दोस्तों में शेयर करें। आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।